बक्सवाहा फोरेश्ट यह एक अध्भुत और विसाल जंगल है जो कि भारत के मथ्य परदेश राज के छद्रापूर छिले में 24 डिग्री 15 मीटर के उत्री छांस से 89 डिग्री 17 मीटर की पुर्वी देसांतर की पीच श्थी थे जो कि लगभग 364 एकड में पेला हुआ है यहां वनिस्वित्तियों के कई विवी परजातियां हैं और यहां लगभग लाखो जीव जंदों का निवास है इस जंगल की यह खूबी है कि यहां सागोन के अलावा इपल तेंदू जामून महुआ बहरा अरजुन सहित अनेक परजातियों के पेड़ हैं इसके साथ यहां क यह वन कई विशेश जीवों का आस्राय हैं जिन में यहां के चर्चित जीव जिनकी संखिया लगभग लुप्त की कागार पर है यहां तो बहुत ही कम बची हैं यहां के परमुख वनी जीव में सामिन हैं टाइगर, लिपर, जेकवार, स्लोथ वियर और ब्लेट केमन आधी कई तरह के विविन जीव यहां के परमुख निवास करते हैंट यह वन ने आप में एक स्वर्ग है जो कि पूर्न रूप से प्रकृतिक सुंदबताओं से धरपूर है और यहां के मूला दिवाशी जो कि पूर्न रूप से इस चंगर पर ही आसरीत रहते हैं और अपना पार पॉसर कर रहे हैं यहां वन परेटकों के लिए किसी स्वर्ग से कम नहीं यहां उन्हें कई जीवचेंगली जन्तों देखने को मिल जाते हैं वो भी अपने नेचुरल हैबिटेट में यहां सालाना कई टूरिस्ट आते हैं जो कि केंपिंग वाइल प्रेकिंग के दिवाने होत कई जीवचेंगों को मिलने की संभावना बहुत ही अधिकों और आप उनकी अच्छी तस्वीरी लेखाईएं बैतवाय नदी इस शंगल से होकर उजड़ती है और यहां लगवग सभी जीवचेंगों के समेत यहां से लगवग कुछ दुरी पर बसे गाउं बुंदेल बिपूर्ण रूप से इसी नदी पर आसरित हैं और समेत इस शंगल के सभी वन्यची जन्तु भी इसी नदी पर आसरित यह नदी इन जंगलों पर बहुत ही गहरा प्रभाव डालता है इसके ना होने से मान तो यहां पर कुछ भी वन्यची जिवचेंगों का जीवन संभव करता है लेकिन अब यहां के सभी जीव जन्तु संकट के घेरे में खड़े उत्रे हैं क्यूंकि बक्सवाह जंगल में हीरो की खेनम अथ्वा दाइमेंड माइनिंग एक संकट का विषय बना हुआ है जो कि यहां के भोबोलिक प्रस्तिती पर बहुत ही गहरा प्रभाव डालेगा एक अनुमानित सर्वे से डाइमेंड माइनिंग में लगबग 2,15,000 से भी अधिक पेड़ों का पटाई होगी जो कि यह वन का लगबग वाले वनी जीव जन्तों पर इसका बहुत ही भयानक प्रभाव पड़ेगा यहां से 20 किलोमेटर तूर 15 निशनल पार्क टाइगर रिजर्व संचुरी इस पर इसका बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ेगा क्यूंकि एका एक भोगलिक परिस्तिती उन रूप से चेंज हो जा इस वनी पर पूर्ण रूप से आश्रित है और यहां के मुल निवासी है उन पर भी बहुत ही गहरा प्रभाव डालेगा साथ ही साथ इसका प्रभाव पूरे प्रिक्थवी पर देशने को मिदेंगी यह माइनिंग प्रोजेक्ट बहुत बड़े मात्रा में ग्लोबल वर्म को एक चिनोती मिलेगी परियावनों को कई रूपों में छती होगी फलस्वरूप यह संसार को विनास की और ले जाएगा और कई तरह के आपदाओं को निमंद्रन देगा या जानते हुए भी कि टाइमेंड माइनिंग एक फ्लोथ फ्लोटेशन प्रोसेस है जिसमें जलो की बहुत अधिक मात्रा में खफ़त होती है और जिसकी पूर्ती वहां की सबसे नजदिक नदियों के दुआरा ही किया जाएगा एक आकड़े के अनुसार डाइमेंड माइनिंग प्रोसेस में लगभग 5.9 मिलियन क्यूबिक मीटर वाटर पर येर मतलब 500 करोड लीटर वाटर पर 3 वर्ष खर्च की जाएगे तो आप समझ ही सकते हैं कि जलो की कमी से भी यहां के जिव जन्ति और बाकी के आस पास के सबी गाओं को कितना कठनाईयों का सामना करना पड़ेगा और तो और मैं आपको ये बतलाना चाहता हूँ कि आज के इस यूग में हीरो को बनाया जा सकता है जी हां दोस्तो आग के इस जवाने में हीरो को लेब में बनाया जा रहा है लोग अपने पुरोजों के अस्तियों से भी हीरो को बनवा रहे हैं तो फिर ये हीरो की माइनिंग क्यों जब हीरो को ले में बनाया जा सकता है तो फिर हीरो को माइनिंग क्यों जिसमें लाखों पेड़ों को काटा जाएगा और तो और वहां के जीव जंतों के प्रकृतिक आवास को भिनश्ट किया जाएगा इनसे उन्हें काफी छती होगी और साथ ही साथ ये प्रिक्तिवी के लिए भी बहुत ही हानिकारक होगा तो दोस्तों आपको क्या लगता है आपको क्या विचार इस माइनिंग पर क्या ये माइनिंग होनी